दोस्तों, मेरा नाम है अक्षय और आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ बहुत काम की चीज़ है। अगर इसके ऊपर अगर आप काम करने स्टार्ट कर दोगे ना, न्यू ईयर न्यू साल आपका बहुत मस्त होगा। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मेरे अंदर बहुत सारी भी कमियाँ हैं, वो कुछ चीज़ें मुझे नहीं आती, उसकी मैं अभी लिस्ट बना रहा हूँ ताकि उसके ऊपर मैं अच्छे से वर्क कर पाऊँ। ओके, it means कि आपकी लाइफ इंप्रूव हो जाएगी। इसलिए वीडियो एंड तक देखना, बहुत सारी कुछ चीज़ आपको सीखने को मिलेगी। देखो, अभी कुछ दिनों बाद अपना न्यू ईयर आने वाला है। लोग क्या करते हैं, न्यू ईयर में एंटर करने के बाद फिर सोचते हैं कि मुझे ये करना है, मुझे वो करना है। ये गलती आप मत करना। अभी भी बहुत सारे दिन बाकी है आपके पास न्यू ईयर में एंटर होने के लिए। तो अभी इतने सारे दिन जो बाकी है ना, उस दिन दिन रात मेहनत करो, ताकि जब आप न्यू ईयर में एंटर करोगे ना, तब आपको फील होगा कि हाँ भैया, पीछे देखोगे तो हाँ भैया दो मंथ, दो बेसिकली अभी वीक बाकी है, दो वीक में मैंने इतनी सारी मेहनत की। तो इसीलिए फर्स्ट पॉइंट याद रखो, जितने भी अभी दिन बचे हुए हैं ना न्यू ईयर के लिए, वो पूरे दिन दिन रात मेहनत करो, कुछ भी मेहनत करो। लाइक अगर आपको Video Editing नहीं आता तो Video Editing सीखो, उसके बाद अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग सीखनी है तो डिजिटल मार्केटिंग सीखो। करने का कहने का ये मतलब है, ये जो दिन है बचे हुए हैं इस साल के, इसमें दिन रात मेहनत करो और जब न्यू ईयर में एंटर हो जाओगे ना तो देखना बहुत मजा आएगा। ओके, तो बाकी लोगों जैसा बिल्कुल नहीं करना है कि जब न्यू ईयर में एंटर होना है और फिर सोचना है क्या क्या करना है, ये आपको नहीं करना है। सेकंड चीज देखो भैया, लाइफ में सब कुछ पॉसिबल है, सिर्फ आपको करना आना चाहिए, मेहनत करना आना चाहिए, हार्डवर्क करते आना चाहिए, टाइम का सही इस्तेमाल करते आना चाहिए। बट हमारे अंदर कैसा है, लाइक डिजिटल मार्केटिंग या फिर और कोई फील्ड, अगर हम काम कर रहे हो, अगर हमारी एम है, ये ड्रीम है, ये मैं इसके ऊपर मैं अभी काम कर रहा हूँ, और दूसरा कोई बंदा आके बोलता है कि भैया तेरे से नहीं हो सकता, फिर हम वही थक जाते हैं, वही हार मान लेते हैं। देखो एक बात हमेशा याद रखो, कोई भी किसी भी फील्ड का एक्सपर्ट से एक्सपर्ट बंदा भी अगर आपको बोले ना कि भैया तेरे से नहीं हो सकता, तो उसकी बात नहीं मानना। आपके अंदर इतना पावर है ना, आप जो चाहिए वो कह कर सकते हो। देखो लाइफ में ना दो चीज़ें होती है, कुछ काम को करना और कुछ काम को पेलना, दोनों में अंतर होता है। करना मतलब कि भैया ये मेरा ड्रीम है, ये गोल है, मैं करूंगा, और करते समय कोई दूसरा बंदा आके मुझे बोलेगा कि भैया ये तेरे से नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, भैया उसकी बात मान के डिमोटिवेट होकर गिव अप मैं कर दूंगा। It means कि ये होता है करना। पेलना मतलब ये होता है कि भैया ये ड्रीम है, ये गोल है, आने वाले टाइम में मुझे कंप्लीट करना है, मतलब मुझे कंप्लीट करना है। कोई भी आके मुझे बोले, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता, ये मेरा काम है, मैं यही करके रहूंगा, ये ड्रीम है, यही मैं करके रहूंगा। प्लान बी मेरे पास नहीं है, प्लान ये है, यही काम है, यही करना है, यही होके रहेगा। इतना मेरे पास, मेरे अंदर कॉन्फिडेंस है, इतना मेरे पास ऐसा एटीट्यूड रखो। इस टाइप का अगर एटीट्यूड रखोगे ना, हर एक चीज़ आप कर सकते हो। अभी मेरे बुक को अवार्ड्स मिला है, उसके लिए मैं पुणे गया था, तो वहाँ पे भी मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी है। ओके, तो it means कि सीखना बंद मत करो। भले ही आपको बेसिकली कुछ चीज़ें नहीं आ रही है अभी, तो उसको सीखते रहो। मुझे भी बहुत सारी चीज़ें नहीं आती हैं, वो भी मैं सीखता रहूँगा। कहने का ये मतलब है आपको सीखना नहीं छोड़ना चाहिए। नेक्स्ट बात के ऊपर आते हैं, इंपॉर्टेंट किसको देना है, टाइम को।
टाइम को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट देना है। लोग बोलते हैं कि टाइम के साथ सभी चीज़ें ठीक होती है, लेकिन टाइम के साथ सभी चीज़ें ठीक नहीं होती है। टाइम का अगर सही यूज़ करोगे ना तभी चीज़ें ठीक होती है। अभी के टाइम में अगर आप टाइम वेस्ट करोगे तो आगे के आगे का टाइम आपका सही रहेगा क्या नहीं, वही फिर से प्रॉब्लम आएगी। और अभी का टाइम में अगर आप सही से काम करते हो, कुछ भी आपका जो वर्क है वो करते हो, तो आगे जाके आपको अच्छा बेटर लाइफ मिलेगा। तो कहने का मतलब है जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ना वो है टाइम। अगर मान के चलिए अगर आप टाइम वेस्ट करते हो, आपको पता नहीं चलता कि भैया टाइम कैसे निकल जाता है, तो भैया एक काम करो, ये मेरे पास ही है, इसके अंदर क्या होता है ना, हम लिख के रखते हैं कुछ चीज़ें, लाइक यहाँ पे देखिए इसके अंदर मैं लिख के रख, रखूँगा। लाइक मान के चलिए कि मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ, तो मैं क्या लिखूंगा, वीडियो भाई साहब तुझे बनाना है डेली, इसको लिखूंगा एंड then इसको क्या कर दूंगा, ये ऐसे चिपक जाता है, इसको चिपका इसको चिपका के मैं रख लूँगा कहीं पे। तो क्या होगा, मेरी नज़र बार बार उसके ऊपर जाएगी कि भैया वीडियो बनाना है, वीडियो बनाना है, वीडियो बनाए। और एक चीज़ के ऊपर अगर आपकी बार बार नज़र जा, जाती है तो वो चीज़ आप कर लोगे। ओके, it means कि ऐसा आपका सराउंडिंग रखो। यहाँ पे देखिए सभी हर एक चीज़ यहाँ पे मैंने मोटिवेशनल चीज़ें रखी है ताकि मेरा टाइम वेस्ट ना हो, इससे हम खुद मोटिवेट होते हैं। अगर मान के चलिए आपके सामने कोई व्यक्ति बैठा हुआ है, वो टाइम वेस्ट कर रहा है, चार पाँच दिन बाद आप भी उसके साथ बैठ के टाइम वेस्ट ही करने लग जाओगे। इसीलिए सराउंडिंग अच्छी रखो। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मोटिवेशनल पोस्टर वगैरह जाओ कहीं से बाय करो, बिल्कुल नहीं। ये सिंपल सा बुक है, इस बुक के ऊपर लिखो भैया आपको क्या कैसे क्या इंपॉर्टेंट जो जो थॉट्स है, जो कोट्स है, इसके ऊपर लिखो, उसको चिपका दो, हो गया काम, बिल्कुल सिंपल। ये अपने को खुद के लिए लिखना है, किसी वो रूम अच्छी दिखनी चाहिए, वो दिखना चाहिए, उसके लिए नहीं। तो ये आप एक काम करो, it means कि आपको पता चलेगा कि ये चीज़ें मुझे करनी है। सेकंड चीज़, खुद के अंदर बहुत सारी कमियां होती है, उसके ऊपर काम करो। अभी क्या करो, सिंपल सा मैं बताता हूँ, जो आपकी बुरी आदतें हैं, it means कि आप ये नहीं करते, टाइम वेस्ट करते हो तो लिखो मैं टाइम वेस्ट करता हूँ। सेकंड, आप वीडियो नहीं बनाते हो तो लिखो मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ। और उसके लेफ्ट में आपको लिखना है कि मैं टाइम वेस्ट करता हूँ तो उसके लिए मुझे क्या करना है, क्या एक्शन लेनी है। मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ, ये मेरा प्रॉब्लम है, लेकिन मैं मुझे वीडियोस बनाने हैं तो उसके लिए मुझे क्या एक्शन लेनी पड़ेगी, ये लिखो। जब तक आप लिखोगे नहीं तब तक आप नहीं कर पाओगे। जब हम पेन से ऐसे लिखते हैं ना, हमारे दिमाग में छप जाता है, इसलिए लिखना स्टार्ट करो। और फिर भी अगर आपको लगता है कि हाँ भैया मुझे कुछ हेल्प चाहिए, मुझे समझ नहीं आ रहा, डिसाइड नहीं कर पा रहा करियर, तो भैया डिस्क्रिप्शन में मेरा WhatsApp नंबर है, वहाँ पे आप बेसिकली एक टेक्स्ट कर सकते हो, आपकी सारी हेल्प मैं कर दूंगा। ओके, तो कुछ भी डिफिकल्टी है तो आप कमेंट कर सकते हो, इन आप उसके बाद आप WhatsApp नंबर है उसके ऊपर भी आप कुछ आपके मैसेज जो है वो मुझे कर सकते हो। तो कहने का यही मतलब है, न्यू ईयर आने में कुछ आ, कुछ दिन बाकी है, तो ये जो दिन बाकी है ना इसको ऐसे ही मत जाने दो, इसके ऊपर दिन रात करके काम करके हार्डवर्क करके कुछ हासिल करो, ताकि जब न्यू ईयर में एंटर करोगे ना तो खुद के ऊपर प्राउड फील होगा कि हाँ भैया इतने दिन बाकी थे, मैंने दिन रात मेहनत कर लिया, अब न्यू ईयर में एंटर हुआ हूँ, इससे और ज़्यादा मेहनत करूँगा। तो ये काम आपको फर्स्ट करना है। सेकंड क्या करना है, लाइफ में सब कुछ पॉसिबल है, कोई दूसरा तीसरा बंदा आके बोलेगा ये नहीं हो सकता वो नहीं हो सकता, उसके ऊपर ध्यान ही नहीं देना।
अपना काम है, अपना ड्रीम है, मुझे कंप्लीट करना है तो मैं करके रहूँगा, सिंपल। और हाँ, जो भी आपके गोल ड्रीम वगैरह है ना, वो आपको ही कंप्लीट करना है, दूसरे कोई नहीं आएंगे। मैं यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ, मोटिवेट कर रहा हूँ, बस हो गया मेरा काम। इन लास्ट जो करना है वो आपको ही करना है। अब इनमें से बहुत सारे लोग वीडियो देखेंगे, एक्शन करेंगे, एक्शन लेंगे और अपने लाइफ में अप्लाई करेंगे तो उनकी लाइफ अच्छी ही होगी। कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो वीडियो देख के छोड़ जाएंगे, फिर वो ऐसे ही रहेंगे। कहने का मतलब है जो कुछ करना है आपको करना है। उसके बाद मैंने ये बताया कि भैया कोई और बंदा अगर कोई बोले तो उसके ऊपर भैया रिएक्ट नहीं करना है, निगेटिव बोले तो अपने को अपने गोल के ऊपर फोकस ही रखना है, फोकस करना है। जो चाहिए वो हम पॉसिबल है, हर एक चीज़ हम कर सकते हैं, बस आपको पॉजिटिव सोचना है और प्रॉपर वे में हार्डवर्क करना है। कोई दूसरा बंदा आके बोलेगा तो भैया उसके ऊपर ध्यान नहीं देना है। इन लास्ट मैंने आपको बताया है कि भैया कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है जो आप भूल जाते हो, इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे सब पे लिख के रखो ताकि आपकी ध्यान उसके ऊपर जाए और वो आप एक्शन ले सको। और फिर भी एक बात बताना चाहूँगा कि हमारी अंदर बहुत सारी कमियाँ होती है, उसके ऊपर काम करना स्टार्ट कर दो। ओके, जैसे कि मुझे वीडियो बनाने से डर लगता है तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, वीडियो बनाना स्टार्ट करो, डर भाग जाएगा, तो ये काम करो। और लास्ट में मैंने आपको बताया टाइम, टाइम भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइम का सही यूज़ करना है, टाइम के साथ चीज़ें ठीक नहीं होती, टाइम का सही यूज़ करो। अभी आपके पास पैसा नहीं है तो कोई बात नहीं, आगे जाके पैसा आएंगे, लेकिन अभी टाइम वेस्ट कर रहे हो तो आगे जाके टाइम नहीं मिलेगा, ठीक है ना। तो इसीलिए अभी से हार्डवर्क काम करना स्टार्ट कर दो। कुछ दिन बचे हैं, बचे हैं न्यू ईयर के लिए, इस दिन को यादगार बना दो हार्डवर्क करके, बहुत सारा हार्डवर्क करके यादगार बना दो, ताकि न्यू ईयर में जब एंटर हो गया ना तो भैया प्राउड फील होगा, बहुत ही मस्त लगेगा। तो अभी से काम करना स्टार्ट कर दो। फिर भी कुछ चीज़ें रहती है आपको समझ नहीं आती है तो कमेंट सेक्शन में पूछो, मैं ज़रूर हेल्प करूंगा। और आप सभी का इतना कीमती वक्त देने के लिए आप सभी का thank you, thank you, thank you.